दोस्तों, आज की वीडियो में हम फिर से आ गए हैं आपके सामने एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को लेके। क्वेश्चन है embryology. तो आइए देखते हैं कि इसके सोल्यूशन में हम क्या कुछ लिख सकते हैं। एम्ब्रियो मतलब होता है वोम, यानी कि गर्भ, जहां पे बेबी का डेवलपमेंट होता है। लॉजी मतलब होता है उसकी स्टडी, यानी कि एम्ब्रियो की पढ़ाई को ही हम लोग कहते हैं embryology. यही चीज यहां लिखा हुआ है, embryology is the study of the formation and development of embryo and foetus. किस तरीके से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है और उस एम्ब्रियो के अंदर किस तरह से बेबी का डेवलपमेंट होता है, यही होता है embryology. एंड दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट, embryology का यूज हम लोग evolution के एक evidence के रूप में कर सकते हैं। जब हम लोग एम्ब्रियो की स्टडी कंपेयर कर करके करते हैं, वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? वर्टिब्रेट्स ऐसे जानवर होते हैं जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम होता है। वर्टिब्रल कॉलम मतलब बैकबोन। ऐसे जानवर जो बैकबोन को कंसिस्ट करते हैं, जिसके पास बैकबोन होता है। जब ऐसे बहुत से अलग-अलग जानवर, चाहे वो फिश हो, चाहे वो एम्फीबियन, चाहे वो रेप्टाइल, चाहे वो बर्ड, चाहे वो मैमल, जब ऐसे बहुत से अलग-अलग जानवर जिस जो वर्टिब्रेट्स को कंसिस्ट करते हैं, जिनके पास वर्टिब्रेट होता है, जब ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम कंपेयर करके स्टडी करते हैं उनके एम्ब्रियो का, तो उस समय हमको उनके इनिशियल फेज में बहुत सारी सिमिलैरिटी देखने को मिलती है। जैसे जैसे बेबी का डेवलपमेंट होता है वैसे वैसे ये सिमिलैरिटी कम होती जाती है। हाँ, लेकिन इनिशियल स्टेट में हमें ये सिमिलैरिटी बहुत ज़्यादा देखने मिलती है। तो सवाल आता है कि यार इस सिमिलैरिटी को लेके हम करें क्या? ये जो सिमिलैरिटी होती है अलग-अलग वर्टिब्रेट्स के अंदर, अलग-अलग जानवरों के अंदर, इससे हमें ये पता चलता है, ये हमें एक evidence देता है कि हम सभी के पूर्वज, हम सभी के जो एंसेस्टर्स थे वो एक ही थे। सो बस यार embryology के अंदर आपको इतना ही लिखने का है, इतना लिखते ही आपको embryology में पूरा मार्क्स मिल जाएगा। और ये जो डायग्राम आपके पेज पे दिख रहा है, आपको ये डायग्राम बनाने की कोई जरूरत नहीं है, ये डायग्राम आप एग्जाम में बना भी नहीं पाओगे, तो आपको ये डायग्राम बनाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है एग्जाम में। I hope आप लोग को वीडियो में बताई गई बातें समझ में आ गई रहेंगी। एंड ये वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करो जिन लोगों को इस embryology क्वेश्चन के अंदर बहुत ज्यादा तकलीफ देखने को आ रही है, जिनको समझ में नहीं आ रहा है कि embryology के अंदर क्या पॉइंट हम एग्जाम में लिख सकते हैं। तो बस ये चार पॉइंट लिखो, आपको पूरा मार्क्स मिलेगा। नहीं मिला तो चैनल को सब्सक्राइब ही मत करना, अनसब्सक्राइब कर देना, ठीक है। एंड अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि हमारी वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिल रही है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। As usual, thank you for watching, जय हिंद।